Hello everyone, welcome to Sukaushal. जैसा कि आप सब जानते हैं, हमने हमारे चैनल पर H S C C E T mains का बैच स्टार्ट कर रखा है। तो उसी सीरीज़ में हमारी आज की जो नेक्स्ट यूनिट है वो है Indian Economy. आज हम Indian Economy के इंपॉर्टेंट टॉपिक्स को डिस्कस करेंगे। ये हमने सीरीज स्टार्ट कर रखी है जिसके अंदर हम कंप्लीट syllabus करवा रहे हैं HSSC CET mains जो Account's Job वाला एग्जाम है उसके लिए, जो बीकॉम लेवल एग्जाम है। तो अब पहले भी इसकी काफ़ी क्लासेस हो चुकी हैं जिसके अंदर हमने काफ़ी इंपॉर्टेंट यूनिट जो है उनको कवर किया है। अगर आपने वो क्लासेस नहीं देखी है तो इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको प्लेलिस्ट का लिंक मिल जाएगा, वहाँ से जाके आप सारी क्लासेस को एक्सेस कर सकते हो। और बात करें पीडीएफ की, तो आपको ये जो क्लास है इसका पीडीएफ हमारे telegram channel पर मिल जाएगा, दोनों मीडियम में, Hindi में भी और इंग्लिश में भी। और पहले जो क्लासेस हुई हैं उनके भी पीडीएफ हमने शेयर कर रखे हैं, आप जाके एक्सेस कर सकते हो। वहाँ पर आप टेलीग्राम जब ओपन करोगे तो उसमें फाइल्स एक सेक्शन होता है, उस फाइल सेक्शन में आपको सारे पीडीएफ मिल जाएंगे जो भी अब तक क्लासेस हुई हैं, दोनों मीडियम में, Hindi में भी और इंग्लिश में भी। और इसका पीडीएफ भी हम शेयर कर देंगे क्लास के बाद, ठीक है। तो चलिए अब स्टार्ट करते हैं। ये आपका syllabus है Indian Economy का, काफ़ी वाइड syllabus है, इसलिए हम इसको पार्ट्स में कवर करेंगे अलग-अलग, ठीक है। तो आज का जो पार्ट है Part 1, इसके अंदर हम इन टॉपिक्स को कवर करेंगे, जिसके अंदर हम बात करेंगे बेसिक Indian Economy की, उसकी क्या फीचर्स हैं, क्या और जो नेचुरल रिसोर्सेज हैं इनके बारे में डिस्कस करेंगे, कौन-कौन से नेचुरल रिसोर्सेज हैं, और ये जो इंफ्रास्ट्रक्चर वाला जो टॉपिक है इसको भी डिस्कस करेंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले हम Indian Economy को समझने से पहले इकोनॉमिक्स के बारे में बात करते हैं कि इकोनॉमिक्स क्या होती है, क्या होती है इकोनॉमी। तो इकोनॉमिक्स का क्या मतलब होता है? इकोनॉमिक्स में एक तरह से हम कुछ चीज़ें स्टडी करते हैं, तो वो स्टडी हम किस चीज़ की करते हैं? देखो, जो हमारी सोसाइटी है, जो हमारा समाज है, उसके अंदर क्या होता है कि कुछ रिसोर्सेज होते हैं, ठीक है, कुछ रिसोर्सेज, तो हम उन रिसोर्सेज का किस तरह से यूज करें, वो मतलब इन ये जो रिसोर्सेज हैं, ये इन रिसोर्सेज को हमारी जो वांट्स हैं, जो हमारी एक तरह से ज़रूरतें हैं, उस उन ज़रूरतों को सेटिस्फाई करने के लिए इन रिसोर्स का एफिशिएंट अच्छे तरीके से हम कैसे इनका यूज करें, इस चीज़ को स्टडी करना ही एक तरह से इकोनॉमिक्स होता है, ठीक है। बाकी अगर देखें तो इकोनॉमिक्स के अलग-अलग सेंस में अलग-अलग मीनिंग आते हैं, ठीक है। लेकिन अगर हम एक कॉमन जो रियल मीनिंग के उसके हिसाब से देखें कि इकोनॉमी का क्या मतलब होता है, तो इकोनॉमिक का मतलब होता है कि उन चीज़ों को स्टडी करना कि जो रिसोर्सेज, जो हमारे पास लिमिटेड रिसोर्सेज हैं, क्योंकि अब रिसोर्सेज जो हैं वो अनलिमिटेड नहीं हो सकते। ये नहीं है कि हम को, हमारी जो, जो भी हमारे पास रिसोर्सेज है, जैसे कि जो हमारे पास कैपिटल है, जो हमारे पास और जो नेचुरल रिसोर्सेज है वो अनलिमिटेड हम कितने भी यूज करें, ऐसा नहीं होता। जो रिसोर्सेज होते हैं वो हमेशा लिमिटेड होते हैं, ठीक है, या स्कार्स बोल सकते हैं हम इनको, कम होते हैं। तो अब उन लिमिटेड रिसोर्सेज को हमारी, अगर हम उसकी नीड की बात करें, हमारी ज़रूरतों की बात करें, तो वो अनलिमिटेड होती है। मतलब हमारी वांट्स हम वो कोई उसकी कोई लिमिट नहीं होती। तो उन अनलिमिटेड वांट्स को सेटिस्फाई करने के लिए इन लिमिटेड रिसोर्सेज का हम एफिशिएंट तरीके से कैसे उनका यूज कर सकते हैं, इस चीज़ की स्टडी को ही एक तरह से हम इकोनॉमिक्स बोलते हैं। या एक इकोनॉमिक्स का इस सेंस में भी मीनिंग आता है कि ये जो रिसोर्सेज हैं इनको हम जो ह्यूमन जो, जो है वो कैसे इन रिसोर्सेज को आपस में एक तरह से डिस्ट्रीब्यूट करता है, बांटता है, किस तरह से इन रिसोर्सेज का यूज करता है, कैसे इनका कंजप्शन करता है, इनका उपभोग कैसे करता है, वो सारी चीज़ों की स्टडी ही इकोनॉमिक्स होती है। ठीक है, अब हम बात करते हैं Indian Economy की कि Indian Economy का क्या नेचर है, कैसी रही है। तो इंडिया की जो इकोनॉमी है वो डेवलपिंग नेचर की इकोनॉमी है। डेवलपिंग का क्या मतलब होता है? अब देखो तीन तरह की इकोनॉमी होती है, एक तो होती है अंडर डेवलप्ड, एक होती है डेवलपिंग और एक डेवलप्ड। अब जो बिल्कुल ही लो है इकोनॉमी, जिसकी कंडीशन बहुत ही कम है, मतलब उसमें इतनी अच्छी फैसिलिटीज़ रिसोर्सेज नहीं है, तो वो अंडर डेवलप्ड है। और जो इकोनॉमी ग्रो कर रही है वो होती है डेवलपिंग, और जो ग्रो कर चुकी है वो होती है डेवलप्ड। ठीक है, तो हमारी जो Indian Economy है वो हमारे नेशन की तरह, हमारे देश की तरह एक डेवलपिंग नेचर की इकोनॉमी है। कुछ मेन जो डेवलपिंग जो इकोनॉमी होती है उनकी कुछ फीचर्स होती है, कुछ एट्रीब्यूट्स हम इनके बोल सकते हैं। वो क्या-क्या होते हैं, जैसे कि सबसे पहले ओवर पॉपुलेशन। जो डेवलपिंग इकोनॉमी होती है उनमें एक ओवर पॉपुलेशन का एक इशू होता है। उसके बाद उसके और क्या फीचर्स हो सकती हैं, गरीबी, पावर्टी जो है वो भी ज़्यादा होती है डेवलपिंग इकोनॉमिक्स में। और जो इंफ्रास्ट्रक्चर है, अब देखो जो इकोनॉमी डेवलप कर रही है, ग्रो कर रही है, तो उसमें इंफ्रास्ट्रक्चर भी इतना ज़्यादा स्ट्रॉन्ग नहीं होगा, तो इंफ्रास्ट्रक्चर भी पुअर ही होता है। और ज़्यादातर डेवलपिंग इकोनॉमिक एग्रीकल्चर बेस्ड होती है, यानी कि ज़्यादा जो उनकी इकोनॉमी है उसके अंदर एक मेन रोल होता है एग्रीकल्चर का। नेक्स्ट, जो कैपिटल डेवलपमेंट का जो एक पेस है, जो रेट है, वो भी स्लो होता है डेवलपिंग, डेवलपिंग इकोनॉमिक के अंदर। और जो पर कैपिटा इनकम है, पर कैपिटा इनकम यानी कि एक व्यक्ति की इनकम जो है वो भी लो होती है। ये कुछ स्पेशल एट्रीब्यूट है एक डेवलपिंग इकोनॉमी के। तो अब ये एक डेवलपिंग इकोनॉमी के कुछ स्पेसी, स्पेशल एट्रीब्यूट है या हम फीचर है। तो हमारे इंडिया एक डेवलपिंग इकोनॉमी है तो हमारी जो इकोनॉमी है उसकी भी होंगी। अब देखो जब इंडिया इंडिपेंडेंट हुआ था, आज़ाद हुआ था, तब उस टाइम पे हमारी जो Indian Economy है वो मतलब उस, जब उस टाइम पे ये स्टार्ट सोचा गया था कि हम हमारी जो इकोनॉमी की अब जो कंडीशन है इसको इम्प्रूव करना चाहते हैं, तो उसके लिए अलग-अलग स्टेप्स जो हैं गवर्नमेंट के द्वारा लिए गए। तो जब स्टार्टिंग में हमारी Indian Economy जब इसको स्टार्ट किया गया ग्रोथ के लिए, मतलब स्टेप्स लिए गए, तो उस टाइम पे सोशलिस्ट जो एक तरह से पैटर्न है उसका यूज किया गया, सोशलिस्ट सिस्टम का यूज किया गया। ये तीन सिस्टम्स होते हैं, ये हम उसमें भी पढ़ते हैं, जो माइक्रो मैक्रो इकोनॉमिक्स जब हम पढ़ते हैं तो उसमें भी पढ़ते हैं। ये आपके syllabus में नहीं थी इसलिए मैंने नहीं करवाया, लेकिन ये चीज़ समझना जरूरी है कि जब Indian Economy इंडिपेंडेंस के टाइम पे हमने सोशलिस्ट पैटर्न जो है वो यूज किया था। सोशलिस्ट में क्या होता है कि जो गवर्नमेंट है वो एक डिसाइड करती है कि जो हम इकोनॉमी के अंदर क्या पढ़ते हैं कि जो रिसोर्सेज हैं, हमारे रिसोर्सेज हैं, उनको कैसे डिस्ट्रीब्यूट किया जाएगा, कैसे बांटा जाएगा, तो वो जो डिस्ट्रीब्यूशन कैसे किया जाएगा या क्या प्रोडक्शन किया जाएगा, किन चीज़ों का प्रोडक्शन किया जाएगा, ये सारी चीज़ें गवर्नमेंट डिसाइड करती है। गवर्नमेंट खुद डिसाइड करेगी कि किस चीज़ का प्रोडक्शन करना है, किस तरह से जो पूरे, पूरे मतलब जो पीपल्स है, जो पॉपुलेशन है उसके अंदर उन प्रोडक्शन को बांटना है, कैसे उन रिसोर्सेज को डिस्ट्रीब्यूट करना है, बांटना है, ये सारे डिसीजन जो है वो गवर्नमेंट लेती है सोशलिस्ट इकोनॉमी में। तो हमने जब हमारी इंडिपेंडेंस के बाद हमारी जो इकोनॉमी थी वो सोशलिस्ट पैटर्न पे बेस्ड थी, लेकिन अब हम बात करें करंट में हमारी इकोनॉमी कैसी है तो वो मिक्स्ड नेचर की है। मिक्स्ड नेचर की कौन सी, सोशलिस्ट तो है ही है, साथ में कैपिटलिस्ट भी है। ये कैपिटलिस्ट क्या होती है, कैपिटलिस्ट में ये कि क्या प्रोडक्शन करना है, कैसे रिसोर्सेज को डिस्ट्रीब्यूट करना, ये डिसीजन कौन लेता है, ये डिसीजन गवर्नमेंट लोगों पे छोड़ देती है, मार्केट पे छोड़ देती है। मार्केट डिसाइड करेगी कि क्या, अ, जो है किस चीज़ का प्रोडक्शन करना है, कैसे रिसोर्सेज को बांटना है, डिस्ट्रीब्यूट करना है। कैपिटलिस्ट इकोनॉमी में ऐसा होता है। अब मार्केट, मार्केट में कौन आएगा, मार्केट कैसे करेगी, मार्केट का मतलब है कि डिमांड और सप्लाई डिसाइड करेगी। डिमांड यानी कि जिस भी रिसोर्सेज की डिमांड होगी उसी चीज़ का प्रोडक्शन किया जाएगा, उसी चीज़ को बनाया जाएगा जो लोग डिमांड कर रहे हैं, ठीक है। तो डिमांड, तो और अब देखो डिमांड और सप्लाई से आपने इकोनॉमी में पढ़ा भी होगा कि प्राइस डिसाइड होता है, तो वो किस रेट पे वो प्रोडक्शन जो है वो, अ, मतलब कि, किस रेट पे वो, अ, प्रोडक्शन, वो सामान जो है वो बांटा जाएगा, वो सारी चीज़ें मार्केट डिसाइड करेगी, यानी कि डिमांड और सप्लाई डिसाइड करेगी। तो वो होती है कैपिटलिस्ट इकोनॉमी। तो अब हमारे इंडिया में मिक्स्ड इकोनॉमी का, अ, एक सिस्टम जो है वो यूज किया जाता है, यानी कि कैपिटलिस्ट भी है हमारी इकोनॉमी और सोशलिस्ट भी है, यानी कि कुछ चीज़ें तो गवर्नमेंट जो है वो डिसाइड करती है और कुछ चीज़ें मार्केट पे बेस्ड है, ठीक है। अब तो ये तो हो गया हमारा इकोनॉमी का, Indian Economy का सिस्टम। अब ये जो हमारी Indian Economy है इसमें कुछ सिग्निफिकेंट, कुछ इंपॉर्टेंट चेंज जो है वो किए गए थे। वो कब किए गए थे? 1991 में, जब एलपीजी की जो पॉलिसी है उसको लाया गया था। ये एलपीजी की क्या पॉलिसी थी? लिबरलाइजेशन, प्राइवेटाइजेशन और ग्लोबलाइजेशन। अब इसका क्या मतलब है? एल का मतलब लिबरलाइजेशन, यानी कि उदारीकरण किया गया था। अब देखो जो भी काम करने के लिए, बिजनेसेस करने के लिए जो रूल्स रेगुलेशंस होते हैं उनको एक तरह से हम बोल सकते हैं उन रूल रेगुलेशन को जो पहले बहुत ज़्यादा स्ट्रिक्ट थे उनकी स्ट्रिक्टनेस कम कर दी गई, ठीक है। मतलब काफ़ी ज़्यादा एक तरह से छूट दे दी गई बिजनेसेस वगैरह में, आसानी से, मतलब आसानी कर दी गई वो जो रूल्स रेगुलेशन जो है उनके अंदर। अब कोई भी अपना बिजनेस जो है वो आसानी से सेटअप कर सकता था, रूल्स रेगुलेशन को लिबरलाइज कर दिया गया, ठीक है। नेक्स्ट पी पी का मतलब है प्राइवेटाइजेशन। प्राइवेटाइजेशन यानी कि जो गवर्नमेंट जिन की, की मतलब गवर्नमेंट ने ये कर रखा था कि ये जो चीज़ें हैं इनको सिर्फ गवर्नमेंट इनका प्रोडक्शन कर सकती है, इनकी इंडस्ट्री लगा सकती है, उन चीज़ों में प्राइवेटाइजेशन लाया गया। यानी कि जो आम लोग है, प्राइवेट जो पर्सन है, वो भी अपना पर्टिकुलर एक सेक्टर के अंदर बिजनेस जो है वो सेटअप कर सकता है, यानी कि प्राइवेटाइजेशन लाया गया। जी जी का मतलब है ग्लोबलाइजेशन। ग्लोबलाइजेशन का मतलब था कि हमारा जो देश है, जो इंडिया है, वो दूसरे देशों के साथ भी ट्रेड जो व्यापार है वो कर सकता है। तो ये एलपीजी की जो पॉलिसी है वो 1991 के अंदर इंट्रोड्यूस की गई। उसके बाद हमारी जो इकोनॉमी है वो अच्छी ग्रो की और उसके अंदर कुछ सिग्निफिकेंट जो है वो चेंजेज हुए। ठीक है, तो ये हमारी Indian Economy के बारे में आ, कुछ की पॉइंट्स थे। अब हम नेचर की बात करें तो नेचर की हमने वैसे बात कर भी ली कि जो डेवलपिंग जो इकोनॉमी होती है उसकी क्या नेचर होती है, उसके जो इनकम का जो लेवल है वो लोअर मिडल इनकम होती है वो, मतलब लोअर मिडल इनकम ये ज़रूरी नहीं है कि हो, लेकिन हम Indian Economy की बात करें तो हमारी इंडिया की जो इकोनॉमी है वो लोअर मिडल इनकम है। ये लोअर मिडल इनकम का क्या मतलब है, जो वर्ल्ड बैंक है वो उसने कुछ लिमिट्स डिसाइड कर रखी है कि अगर किसी कंपनी मतलब किसी कंपनी की क्या सॉरी किसी इकोनॉमी की इनकम के लोगों की इनकम जो है वो अगर इस लेवल पे है तो वो हाई इनकम कंट्री होगी, इस लेवल पे है तो वो मिडल इनकम होगी, इस लेवल पे है तो वो लोअर इनकम होगी। इस तरह से डिसाइड कर रखी है अलग अलग लिमिट्स। तो लिमिट्स हमारे एग्जाम के पर्सपेक्टिव से इंपॉर्टेंट नहीं है, लेकिन हमें ये पता होना चाहिए कि हम किस लेवल के अंदर आते हैं। तो हम आते हैं लोअर मिडल इनकम की कैटेगरी के अंदर। हमारी Indian Economy जो है वो लोअर मिडल इनकम की कैटेगरी में आती है। ठीक है, अब देखो जो मिडल इनकम है यानी कि जो बीच में है, ना ज़्यादा हाई है और ना ज़्यादा लो है, उस मिडल के भी दो पार्ट होते हैं, मिडल में भी एक लोअर और एक हायर, ठीक है, एक हो हायर और, और एक लोअर। तो हम जो है वो लोअर मिडल में आते हैं। ठीक है, ये याद रखना है आपको। नेक्स्ट बात करें जो पर कैपिटा रियल इनकम है हमारी इंडिया की वो लो है, वो भी कम है। कि एक व्यक्ति की जो इनकम है वो अगर हम एवरेज के हिसाब से देखें, टोटल वर्ल्ड की पूरी दुनिया के लोगों की पर कैपिटा इनकम के हिसाब से देखें तो हमारी जो इंडियन जो पीपल है उनकी पर कैपिटा इनकम, एक पर्सन की जो इनकम है वो कम है। ठीक है, लो है। और सबसे मेन है पावर्टी। हमारे इंडिया में गरीबी जो है वो बहुत ज़्यादा है। अभी भी अगर हम देखें आ, कुछ करंट डेटा के हिसाब से तो जो इंडियन इकोनो मतलब इंडिया जो है उसके अंदर सबसे ज़्यादा नंबर ऑफ पुअर पीपल हैं। ठीक है, पूरे अगर दुनिया में अगर हर कंट्री में देखें हम कि किस कितनी जो वो एक पॉपुलेशन जो है पुअर पीपल की वो सबसे ज़्यादा अभी भी इंडिया में ही है।
नेक्स्ट है high rate of population growth. जो पॉपुलेशन है वो हाई रेट से ग्रो कर रही है, पॉपुलेशन जो है बढ़ रही है बहुत हाई रेट से। ये कुछ करैक्टरिस्टिक्स हैं Indian Economy की। कुछ और पॉइंट Indian Economy से रिलेटेड कि हमारी जो इकोनॉमी है वो एग्रीकल्चर बेस्ड है। एग्रीकल्चर बेस्ड यानी कि एग्रीकल्चर का एक मेन शेयर जो है वो हमारी इकोनॉमी के अंदर है। जो जीडीपी है हमारी Indian Economy की उसमें 14.2% जो शेयर है वो एग्रीकल्चर से आता है, ठीक है, एग्रीकल्चर से। और अगर बात करें लोगों की कि कितने लोग जो है वो एग्रीकल्चर सेक्टर के अंदर की पे रिलाय करते हैं, उसके अंदर लगे हुए हैं, तो 53% जो हमारी पॉपुलेशन है वो एग्रीकल्चर सेक्टर के अंदर है। नेक्स्ट है inappropriateness of distribution of income. ये एक और नेक्स्ट फीचर है हमारी Indian Economy की कि क्या कि जो इनकम है वो उस इनकम जो है वो बराबर बराबर, अ, एक तरह से डिस्ट्रीब्यूशन उसका नहीं है पूरी इकोनॉमी के लोगों के अंदर, यानी कि कुछ लोग तो बहुत ज़्यादा अमीर हैं और कुछ लोग बहुत ज़्यादा गरीब हैं। तो ये जो इनकम का, ये जो आय का जो डिस्ट्रीब्यूशन है, बंटवारा जो है वो इक्वल नहीं, वो सही तरीके से नहीं है, ठीक है। अब देखो एक रीसेंट रिपोर्ट के अकॉर्डिंग जो 1% इंडियन है, 1% जो भारतीय लोग हैं वो 53% जो है वो कंट्री की वेल्थ को ओन करते हैं, यानी कि 1% लोगों के पास 53% जो वेल्थ है हमारी कंट्री की वो है, ठीक है। तो ये देखो कितना एक तरह से गैप है रिच और पुअर के बीच में। तो ये जो इनकम का बंटवारा जो है वो भी सही नहीं है हमारी इकोनॉमी के अंदर। नेक्स्ट है पुअर इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलपमेंट। इंफ्रास्ट्रक्चर जो है वो भी इतना अच्छा डेवलप्ड अभी तक नहीं है हमारे Indian Economy के अंदर। तो नेक्स्ट है इम्परफेक्ट मार्केट। अब देखो इम्परफेक्ट मार्केट क्या होती है कि यानी कि सही मार्केट ना हो, जहाँ पर पूरा जो सिस्टम है मार्केट का वो अच्छे से वर्क ना करता हो। तो हमारे Indian Economy की जो मार्केट है वो इम्परफेक्ट है, वहाँ पर सही से जो एक, अ, फ्री मार्केट के अंदर जो कंडीशंस होनी चाहिए वो नहीं है। नेक्स्ट है ऑब्सोलेट टेक्नोलॉजी। अब देखो हमारी जो Indian Economy है उसके अंदर जो बिजनेसेस इंडस्ट्रीज हैं वहाँ पर टेक्नोलॉजी जो है वो इतनी नई टेक्नोलॉजी जो है उसका यूज नहीं किया जाता, यानी कि जो टेक्नोलॉजी है वो ऑब्सोलेट, पुरानी जो टेक्नोलॉजी जो, जो मतलब उसके बाद जो नए इन्वेंशन वगैरह है उनकी कमी है हमारी Indian Economy के अंदर। अभी भी हमारी जो इक-, अ, इकोनॉमी है उसके अंदर जो काम किया जाता है वो लेबर इंटेंसिव नेचर का है। लेबर इंटेंसिव यानी कि जो लेबर है उसका ज़्यादा यूज किया जाता है, ना कि, अ, कैपिटल और नई टेक्नोलॉजी, इनोवेशन, नई नई मशीनों, उनका यूज नहीं किया जाता, ठीक है। तो ये जो टेक्नोलॉजी की कमी है। नेक्स्ट है बैकवर्ड सोसाइटी। अब हमारे जो, अ, Indian Economy के अंदर मतलब इंडिया के अंदर जो पीपल्स हैं उनकी थिंकिंग भी इतनी ज़्यादा अच्छे से डेवलप्ड नहीं हुई है। जो सोसाइटी है वो अभी भी हमारी बैकवर्ड है, पिछड़ी हुई है, यानी कि उनकी थिंकिंग जो है, जैसे कि जो मेल डोमिनेटेड सोसाइटी अभी भी प्रिविलेंट है हमारे इंडिया के अंदर, और जो कास्ट सिस्टम है उसकी जो थिंकिंग एक तरह से लोगों के अंदर जो वो भी काफ़ी ज़्यादा रिजिड फ्रेमवर्क है एक कास्ट सिस्टम का भी, ठीक है। लोग अभी भी कास्ट में इतना ज़्यादा बिलीव करते हैं, जो एक हम बोल सकते हैं कि जो न्यू थिंकिंग है, जो नई सोच है, वो अभी भी नहीं है, सोसाइटी अभी भी हमारी बैकवर्ड है। तो ये कुछ हाइलाइट्स थे Indian Economy के। अब हम मूव करते हैं हमारे नेक्स्ट टॉपिक नेचुरल रिसोर्सेज पर। नेचुरल रिसोर्सेज क्या होते हैं? जैसे इसका नाम से ही पता चल रहा है, वो रिसोर्सेज जो हमें नेचर से मिलते हैं वो नेचुरल रिसोर्सेज। तो जो नेचुरल रिसोर्सेज यानी कि जैसे कि हवा है, पानी है, सनलाइट है, मिट्टी है या स्टोन है, प्लांट्स हैं, पेड़ पौधे हैं, एनिमल्स हैं, ये सारे क्या हैं? ये नेचुरल रिसोर्सेज हैं, ये हमें नेचर से मिलते हैं। इसमें जो एक ह्यूमन का जो रोल है वो नहीं होता, अपने आप इन्वायरमेंट से जो हमें मिलते हैं, ठीक है, अपने आप डेवलप होते हैं ये नेचर के अंदर, वो होते हैं नेचुरल रिसोर्सेज। अब ये नेचुरल रिसोर्सेज जो है वो फोर टाइप्स के होते हैं, land resources, forest resources, water और एनर्जी। एक एक को समझते हैं। सबसे पहले हम बात करते हैं लैंड रिसोर्सेज की। लैंड रिसोर्सेज क्या होते हैं? जो लैंड, जो ज़मीन है उसके ऊपर जो जो भी हमें रिसोर्सेज मिलते हैं, ठीक है, वो होते हैं लैंड रिसोर्सेज। अब ज़मीन के ऊपर मतलब कि जो लैंड है, लैंड के ऊपर जैसे कि एक इस लैंड में ये होता है, कई जगह पे तो पहाड़ होते हैं, ठीक है, कहीं जगह पे नदियाँ होती हैं, कहीं पर जो है पूरा प्लेन एरिया होता है, ठीक है। तो ऐसे जो वो लैंड के ऊपर जो रिसोर्सेज हैं वो होते आते हैं लैंड रिसोर्सेज के कैटेगरी में। जैसे कि हिल्स हैं, ठीक है, पहाड़ियाँ हैं, वैली है, घाटियाँ हैं, प्लेन मैदान जो हैं, मैदानी एरिया आपने ज्योग्राफी में पढ़ा होगा, नदियाँ हैं, वेटलैंड्स हैं, वेटलैंड्स है जो दलदली सी ज़मीन होती है, ठीक है, वो पानी वाली, आपने ये पढ़े भी होंगे ज्योग्राफी के अंदर। तो ये सारे हैं लैंड रिसोर्सेज। इन लैंड रिसोर्सेज का मेन रोल होता है एक ह्यूमन बीइंग की लाइफ में, यानी कि बहुत ज़्यादा डिपेंडेंट होता है एक human beings in land resources पे, क्योंकि काफ़ी जो रिसोर्सेज हैं इस लैंड से हमें मिलते हैं, जो हमारी जो एक लाइफ है उसमें एक मेन रोल प्ले करते हैं, ठीक है। अब देखो ये जो लैंड रिसोर्सेज है इनका एक तरह से ह्यूमन बीइंग क्या कर रहा है, इनका ओवर यूज़ कर रहा है, ठीक है। ये जो लैंड रिसोर्सेज है, ये जो रिसोर्सेज, इनका ओवर यूटिलाइजेशन कर रहा है, मतलब इनका, इनका जो जितना इनकी कैपेसिटी है उससे ज़्यादा यूज कर रहा है, तो इसकी वजह से क्या हो रहा है, ये डैमेज हो रही हैं, ठीक है। इनका ये एक तरह से इनको काफ़ी ज़्यादा नुकसान हो रहा है, डैमेज हो रहा है। अब कोई चीज़ लिमिटेड है, उसका आप ओवर लिमिटेड यूज करोगे तो वो तो ख़त्म ही होएगी धीरे धीरे। तो इस तरह से इस इन लैंड रिसोर्सेज का ओवर यूज करने से क्या हो रहा है कि ये जो लैंड है वो काफ़ी ज़्यादा डैमेज हो रही है, ठीक है। तो अब इस डैमेज की एक हम एक नाम से डिफाइन करते हैं लैंड डिग्रेडेशन। लैंड डिग्रेडेशन का क्या मतलब है कि जो ज़मीन है उसका ओवर यूज करने से वो जो पूरी डिस्ट्रॉय हो रही है उस, यानी कि वो अब देखो जो लैंड है उसका ओवर यूज करेंगे तो क्या होएगा, वो जो मिट्टी है उसके ऊपर जो परत है मिट्टी की, उसकी जो एक उपजाऊ शक्ति है वो ख़त्म हो जाएगी। यानी कि उसके अंदर जो जो वो जिससे मतलब जिस चीज़ से हमें वो फ़ायदा मिल रहा है वो, वो फ़ायदा देने वाली जो चीज़ है वो डिस्ट्रॉय हो जाएगी, वो ख़त्म हो जाएगी। तो अब लैंड का हम यूज क्या किस लिए करते हैं, हम वहाँ पर एग्रीकल्चर करते हैं, फसल वगैरह उगाते हैं। तो वो अगर उसकी जो एक तरह से ऊपर की जो उसकी मिट्टी की जो उपजाऊ शक्ति है वही ख़त्म हो जाएगी तो फिर वो पूरी डिस्ट्रॉय हो जाएगी, ठीक है। तो ये इसी को हम बोलते हैं लैंड डिग्रेडेशन, यानी कि एक प्रोसेस जहाँ पर जो सोयल है उसकी फर्टिलिटी जो है वो ख़त्म हो रही है, ठीक है। अब इंक्रीजिंग पॉपुलेशन के कारण, जो बढ़ती हुई जो पॉपुलेशन है उसके कारण जो डिमांड है वो ज़्यादा हो रही है फूड्स की, खाने की डिमांड जो है वो ज़्यादा हो रही है, तो वो ज़्यादा रिसोर्सेज जो हैं उनका यूज करके उनको ओवर यूटिलाइज जो है वो किया जा रहा है, उनका ओवर एक्सप्लोइटेशन जो है वो ह्यूमन बींग्स कर रहा है, ठीक है। नेक्स्ट हम बात करते हैं फॉरेस्ट रिसोर्सेज की। फॉरेस्ट रिसोर्सेज, फॉरेस्ट क्या होते हैं? फॉरेस्ट वो जो जंगल जहाँ पर बहुत ज़्यादा पेड़, जो प्लांट्स जो है वो होते हैं, और वो एक तरह से हमारी एक ह्यूमन बीइंग की, मतलब कोई भी नेचुरल रिसोर्सेज हो, हमारे ह्यूमन बीइंग की जो लाइफ है उसके अंदर उनका मेन रोल होता है, ठीक है। हमें बहुत अलग अलग आइटम्स एक तरह से हम कह सकते हैं वो हमें प्रोवाइड एक तरह से मिलते हैं इन रिसोर्सेज के साथ। तो फॉरेस्ट जो है वो एक रीन्यूएबल, इंपॉर्टेंट रीन्यूएबल रिसोर्स है। ये रीन्यूएबल रिसोर्सेज क्या होते हैं इनको हम आगे डिस्कस करेंगे अलग अलग पार्ट्स में। अब देखो प्लांट्स के साथ साथ क्या क्या कवर होता है इसके अंदर, जो जो प्लांट्स हैं पूरे बड़े एरिया के अंदर जो है वो फैले हुए होते हैं फॉरेस्ट के अंदर, ठीक है। अब इन फॉरेस्ट से जो वहाँ पर इस फॉरेस्ट के अंदर जो रह रहे हैं एनिमल्स, उनके लिए तो ये यूजफुल होते ही हैं, साथ में इनसे भी हम जो जो मतलब जो अदर पीपल्स हैं उनके लिए भी काफ़ी ज़्यादा इनका एक इम्पोर्टेंस होती है। हमें हमारी जो लाइफ में, डेली लाइफ में यूज होने वाली काफ़ी सारी चीज़ें जो हैं वो फॉरेस्ट से फॉरेस्ट से ही मिलती है। अब जैसे देखो, जैसे हमने उसके अंदर बात की जो लास्ट रिसोर्सेज था लैंड रिसोर्सेज, उसका ओवर एक्सप्लोइटेशन हो रहा है, तो उसी तरह से फॉरेस्ट जो हैं इनका भी ह्यूमन बीइंग ओवर यूज कर रहा है, यानी कि अपने पर्पज के लिए, अपने पर्टिकुलर पर्सनल पर्पजेज के लिए इनको ओवर एक्सप्लोइट कर रहा है। फॉरेस्ट जो है उनको काट के उनके ऊपर अपने फ़ायदे के लिए अपनी हिसाब से जो चीज़ें हैं वो बना रहा है, तो इसके भी इन्वायरमेंट को काफ़ी ज़्यादा नुकसान जो है वो फेस करने पड़ते हैं, ठीक है। फिर उसका अपोजिट इफेक्ट ही पड़ता है ह्यूमन बीइंग पे। अब देखो फॉरेस्ट, इंपॉर्टेंट फॉरेस्ट रिसोर्सेज देखिए कि कहाँ कहाँ फॉरेस्ट है। तो जो अफ्रीका है, अफ्रीका कॉन्टिनेंट जो है वहाँ पर सबसे बड़ा फॉरेस्ट एरिया है, 33% जो एरिया है वो अफ्रीका के अंदर है। उसके बाद सेकंड नंबर पे है लेटिन अमेरिका में। लेटिन अमेरिका जो नॉर्थ अमेरिका है ना, उसके नीचे जो आइलैंड्स हैं और जो साउथ अमेरिका है वो पूरा एरिया आता है लेटिन अमेरिका के अंदर। उसमें 25% जो एरिया है वो फॉरेस्ट एरिया आता है लेटिन अमेरिका में। उसके बाद थर्ड नंबर पे है नॉर्थ अमेरिका, जहाँ पर 11% एरिया आता है, ठीक है। थर्ड नंबर पे नहीं कह सकते हमें, क्योंकि एशिया और यूएसएसआर यानी कि एशिया जो है और जो रसिया है उसके पार्ट को मिला दे तो वहाँ पर 14% जो नेट फॉरेस्ट एरिया है वो आता है, ठीक है। और फिर है नॉर्थ अमेरिका जहाँ पर 11% आता है। उसके बाद जो यूरोपियन कंट्रीज हैं, यूरोप है, वहाँ पर सिर्फ 3% फॉरेस्ट जो है वो कवर है, ठीक है। तो ये अलग अलग कंटिनेंट में कितना कितना एरिया है फॉरेस्ट का। अगर हम बात करें इंडिया के अंदर, तो इंडिया की जो टोटल 100% एरिया है उसमें से 20.6% जो एरिया है वो फॉरेस्ट से कवर है, ठीक है, अकॉर्डिंग टू 2005, ठीक है। 2005 में ये चीज़ जब देखी गई थी, मेजर किया गया था, तब जो 20.6% एरिया है इंडिया का वो फॉरेस्ट से कवर है। नेक्स्ट जो हमारा रिसोर्सेज है वो है वाटर रिसोर्सेज। अब देखो वाटर जो है वो एक उसका एक मेन रोल होता है हमारी लाइफ के अंदर, ठीक है। इनडिस्पेंसेबल रिसोर्स है लाइफ के लिए अर्थ के ऊपर, ठीक है, जो वाटर है। अब पूरी जो अर्थ है, पूरी जो धरती है, उसका 70.8% सरफेस जो है वो पानी से कवर्ड है, ठीक है। नॉर्मल सी बात है, आप सबको पता है। लेकिन ये जो वाटर है इसका 97% जो पोर्शन है वो हमारे ह्यूमन कंजप्शन के लिए एक तरह से यूजेबल नहीं है, ठीक है। 97% नहीं है तो बचा 3%। उस 3% में से जो 2% वाटर है वो किस में है, कवर है, वो ग्लेशियर्स में कवर है, यानी कि उसकी बर्फ जमी हुई है पहाड़ों के ऊपर, ठीक है। तो 2% को भी यूज नहीं कर सकते, बचा 1%। 1% जो है वो फ्रेश वाटर है जिसको हम हमारे कंजप्शन के लिए, ह्यूमन कंजप्शन के लिए यूज कर सकते हैं, ठीक है। तो ये पूरा टोटल वाटर रिसोर्सेज के बारे में हमने डिस्कस किया। अब देखो ये जो वाटर रिसोर्सेज हैं इसके क्या यूज हैं, ये तो कॉमन सी चीज़ें हैं। एग्रीकल्चर के लिए यूज करते हैं हम, इंडस्ट्रियल यूज, इंडस्ट्रियल यूज में जैसे कि जो एक तरह से एनर्जी का सोर्स है वाटर, तो एनर्जी की रिक्वायरमेंट होती है इंडस्ट्री में, और जो रॉ मटेरियल है उसके कूलेंट के लिए, उसको ठंडा करने के लिए यूज किया जाता है। एक ट्रांसपोर्टेशन का एजेंट है, ट्रांसपोर्टेशन भी तो करते हैं हम सी रूट के द्वारा, तो वो भी इंडस्ट्रीज़ के लिए एक यूज हो गया। डोमेस्टिक यूज का आपको सबको पता ही है, क्लीनिंग के लिए, पर्सनल हाइजीन के लिए, कुकिंग के लिए, डिशीज़ वगैरह, क्लोथ्स वगैरह, व्हीकल वगैरह को वॉश करने के लिए, उनको धोने के लिए, ये डोमेस्टिक यूज हो गए वाटर्स के। अब देखो ये जो वाटर है, जो फ्रेश वाटर है 1% जिसको हम यूज कर सकते हैं हमारे ह्यूमन कंजप्शन के लिए, उसको वो तो, दो तरह से अवेलेबल है हमारे पास, एक सरफेस वाटर की फॉर्म में और एक ग्राउंड वाटर की फॉर्म में। सरफेस वाटर यानी कि जो ज़मीन के ऊपर है पानी। अब इसमें कौन कौन से आते हैं, इसमें मेन सोर्स आते हैं जो या तो हमें पानी बारिश से मिलता है या फिर जो स्नो कवर है, जो बर्फ़ जमी हुई है, उस बर्फ़ के पिघलने से जो पानी हमें मिलता है वो वो होता है सरफेस वाटर की कैटेगरी में। अब रेन से तो हमें डायरेक्टली मिल जाता है। जो स्नो कवर है उसका जो पानी है वो किसकी फॉर्म में आता है? वो या तो ये जो लेक्स हैं, झीलें हैं, इनकी फॉर्म में, ये जो नदियां हैं उनकी कुछ ब्रांचेज स्ट्रीम्स जो है वो, या फिर जो आर्टिफिशियल रिजर्व बनाए गए हैं, एक आर्टिफिशियल झील जो है एक तरह से वो बनाई गई है वो। तो ये सरफेस वाटर के सोर्सेज हैं हमारे पास वाटर की। अब ये जो सरफेस वाटर है, सरफेस के ऊपर जो पानी है, इसका एक इकोनॉमी के अंदर मेन रोल होता है। जहाँ पर भी अच्छी नदियाँ होंगी, जहाँ पर अच्छा सरफेस पे वाटर होगा, अच्छी लेक्स वगैरह होंगी, वो इकोनॉमी, वो एरिया जो है वो अच्छा डेवलप होगा, वहाँ पर ज़्यादा लोग जो है वो रहेंगे। लेकिन सरफेस वाटर के कुछ नुकसान भी है, जैसे जहाँ पर नदियाँ वगैरह होंगी वहीं पर तो ज़्यादा फ्लड वगैरह, बाढ़ वगैरह की जो इश्यूज हैं वो फेस करने पड़ेंगे। तो वहीं कुछ फ़ायदे हैं और कुछ नुकसान है सरफेस वाटर के। बात करें ग्राउंड वाटर की, तो ग्राउंड वाटर भी एक मेन सोर्स है वर्ल्ड के अंदर वाटर का, ठीक है। अब देखो, जैसे हम और रिसोर्सेज की बात कर रहे हैं कि ओवर एक्सप्लोइटेशन, ओवर यूज जो है वो ह्यूमन बीइंग कर रहा है, तो वैसे ही ग्राउंड वाटर से रिलेटेड प्रॉब्लम भी है कि ग्राउंड वाटर जो है, जो ज़मीन के अंदर पानी है, उसका भी कॉन्टीन्यूस लगातार जो है वो डिप्लीशन हो रहा है, लगातार जो है उसका कम, वो कम हो रहा है, क्योंकि उसका ओवर एक्सप्लोइटेशन किया जा रहा है ह्यूमन पॉपुलेशन के द्वारा, ओवर यूज जो है उसका किया जा रहा है, क्योंकि जो जैसे जैसे इंडस्ट्रियलाइजेशन, इंडस्ट्रीज बढ़ रही हैं, जैसे जैसे अर्बनाइजेशन, जैसे जैसे शहरीकरण बढ़ रहा है, वैसे वैसे पॉपुलेशन इंक्रीज हो रही है और ओवर एक्सप्लोइटेशन जो है हमारे नेचुरल रिसोर्सेज का किया जा रहा है। परसेंटेज की बात करें तो जो एक परसेंट हमने टोटल फ्रेश वाटर की बात की थी, उसमें से nine point eight six percent जो फ्रेश वाटर है वो हम ग्राउंड वाटर से एक्सेस कर सकते हैं और बाकी सरफेस वाटर से, ठीक है। ये परसेंटेज याद रखना है। नेक्स्ट हम मूव करते हैं हमारे नेक्स्ट रिसोर्स एनर्जी रिसोर्सेज पे। एनर्जी रिसोर्सेज, एनर्जी क्या होती है? एनर्जी यानी कि एक वो एबिलिटी, वो पावर जिससे हम कोई सिस्टम के थ्रू वर्क कर सकते हैं, कोई सिस्टम जो है वो वर्क कर सकता है, वो होती है एनर्जी, वो पावर, ठीक है। या ऐसा एक ऑब्जेक्ट, ऐसी प्रॉपर्टी जिससे हम किसी एक ऑब्जेक्ट को ट्रांसफ़र कर सकते हैं, ठीक है, या उसको अलग-अलग फॉर्म के अंदर कन्वर्ट कर सकते हैं, वो होती है एनर्जी। एक तरह से पावर की तरह होती है। अब ये जो एनर्जी है ये हमें कहाँ से मिलती है, क्या रिसोर्सेज है इसके? तो इसके जो रिसोर्सेज है उनको हम दो पार्ट्स में डिवाइड करते हैं, रीन्यूएबल रिसोर्सेज और नॉन रीन्यूएबल रिसोर्सेज। अब ये रीन्यूएबल रिसोर्सेज क्या होते हैं? रीन्यूएबल यानी कि रीन्यू हो जाते हैं, जो दोबारा से रीन्यू हो जाते हैं, बन जाते हैं। तो ये रीन्यूएबल रिसोर्सेज कौन से रिसोर्सेज होते हैं? ऐसे रिसोर्सेज जो बहुत ही बड़ी अमाउंट में, या हम कह सकते हैं एरिया के अंदर, एरिया तो नहीं बोल सकते, काफ़ी ज़्यादा अमाउंट में हमें अवेलेबल होते हैं। यानी कि ये कभी हम इनका कितना भी यूज कर ले, ये कभी ख़त्म ही नहीं हो सकते, इतनी ज़्यादा अमाउंट के अंदर ये हमें अवेलेबल होते हैं रीन्यूएबल रिसोर्सेज, ठीक है। ये सस्टेनेबल होते हैं। सस्टेनेबल यानी कि ये नहीं है कि अब इनको यूज कर लिया तो ये ख़त्म हो जाएंगे, सस्टेन कर सकते हैं, लंबे टाइम तक चल सकते हैं, ठीक है। ये जो रिसोर्सेज है उनको एक इन्वायरमेंट के पर्सपेक्टिव से देखें तो भी इनको सेफ कंसिडर किया जाता है, यानी कि इन्वायरमेंट अगर हम इन, इन रिसोर्सेज का यूज करते हैं तो उससे इन्वायरमेंट के ऊपर बुरा इफेक्ट नहीं पड़ता। अब कौन-कौन से होते हैं रीन्यूएबल रिसोर्सेज? ये होते हैं, एग्जाम्पल के लिए देख लेते हैं, सोलर एनर्जी जो सूर्य से हमें जो ऊर्जा मिलती है, जियोथर्मल एनर्जी, जियोथर्मल एनर्जी जो जियो मतलब अर्थ, थर्मल मीन्स हीट, यानी कि जो अर्थ है, जो हमारी धरती है, उसकी जो हीट है उसको जनरेट करके हम एनर्जी जो है वो प्रोड्यूस करते हैं वो। विंड एनर्जी जो हवा जो है उससे हम एनर्जी बनाते हैं, आपने देखे होंगे वो पंखे से लगे हुए होते हैं, वो हवा से ऐसे रोटेट होते हैं और उससे फिर एनर्जी जनरेट होती है। Biomass energy, hydro power, hydro power, hydro means होता है वाटर, तो पानी से जो हम एनर्जी जनरेट करते हैं, ठीक है, वो बांध वगैरह बना के वो पानी नीचे डालते हैं, फिर उससे वो रोटेट करता है, ऐसे hydro power energy. Tidal energy जो जवार जो आते हैं, तेज हवाएं जो आती हैं, उनसे जो एनर्जी जनरेट होती है, ठीक है। तो ये रीन्यूएबल एनर्जी रिसोर्सेज हैं, यानी कि ऐसे रिसोर्सेज जो कभी ख़त्म ही नहीं हो सकते, हम इनका कितना भी यूज करें और ना ही इनका इन्वायरमेंट के ऊपर बुरा इफेक्ट पड़ता है। नेक्स्ट है नॉन रिन्यूएबल रिसोर्सेज, ये इसके अपोजिट है, यानी कि ऐसे रिसोर्सेज जो है तो काफ़ी ज़्यादा अमाउंट में, लेकिन ये हम इनको जैसे जैसे यूज कर रहे हैं ये ख़त्म हो रहे हैं और इनका जो दोबारा बनने का टाइम है, मतलब नेचर में ये रिसोर्सेज अपने आप बनते हैं, तो ये जो दोबारा बनने का जो टाइम है वो काफ़ी ज़्यादा लंबा है, यानी कि जिस स्पीड से हम इनको यूज कर रहे हैं उतनी स्पीड से ये दोबारा नहीं बन रहे। अब देखो कोई चीज़ जो है उसको हम जिस स्पीड से यूज करेंगे और वो दोबारा उस स्पीड से नहीं बनेगी तो यानी कि वो ख़त्म हो जाएगी। तो नॉन रिन्यूएबल रिसोर्सेज वही होते हैं और ये नॉन रिन्यूएबल रिसोर्सेज जो है इनका यूज करने से इन्वायरमेंट के ऊपर भी बुरा इफेक्ट पड़ता है। अब एग्जाम्पल देखें नॉन रिन्यूएबल रिसोर्सेज के, तो वो है नेचुरल गैस, कोयला, पेट्रोलियम, न्यूक्लियर जो एनर्जी है वो, और जो हाइड्रोकार्बन गैस लिक्विड्स हैं वो। ये कुछ एक तरह से सोर्सेज हैं, रिसोर्सेज हैं नॉन रिन्यूएबल एनर्जी के, ठीक है। तो ये दो तरह के सोर्सेज होते हैं, रिन्यूएबल सोर्सेज और नॉन रिन्यूएबल रिसोर्सेज। ये यहाँ पर चार्ट से आप और अच्छे से क्लियरली समझ सकते हैं। रिन्यूएबल रिसोर्सेज कौन से होंगे, जिन जो जैसे कि सोलर एनर्जी है, सूर्य से मिलने वाली, बायोमास है, ठीक है, जो पेड़ वगैरह प्लांट्स इनके डिस्ट्रॉय होने से जो हम, विंड एनर्जी है, जियोथर्मल एनर्जी है, हाइड्रो पावर एनर्जी है। और नॉन रिन्यूएबल एनर्जी के रिसोर्सेज कौन से हैं, फॉसिल फ्यूल है, न्यूक्लियर एनर्जी है, कोल है, कोयला है, नेचुरल गैस है, ये नॉन रिन्यूएबल एनर्जी के रिसोर्सेज हैं, ठीक है।
अब देखो एक अच्छा रिसोर्स जो है, एक गुड रिसोर्स एनर्जी का, उसकी क्या क्वालिटीज़ होनी चाहिए, यानी कि हम कैसे किस रिसोर्स को बोल सकते हैं कि ये हमारे लिए अच्छा है, यानी कि उसकी क्या क्या फीचर्स या क्वालिटी होनी चाहिए, ठीक है। ये एग्जाम के पर्सपेक्टिव से इंपॉर्टेंट है क्योंकि एग्जाम में ऐसे ही सवाल आते हैं कि एक अच्छे रिसोर्सेज में क्या चीज़ होनी चाहिए, वो बताऊँ, चार पांच आपको ऑप्शन दे देंगे, ठीक है। अब क्या होनी चाहिए, सबसे पहले optimum heat production per unit volume mass used, यानी कि वो एक, अब देखो एनर्जी यानी कि हीट ही तो होती है एनर्जी, तो वो हीट जनरेट करने के लिए हम जिस रिसोर्स का यूज कर रहे हैं वो ऑप्टिमम एक अच्छी हीट जो है वो जनरेट करे, यानी कि ये नहीं है कि हमें काफ़ी ज़्यादा सोर्स जो है उसका यूज करना पड़ रहा है और हीट हमें कमी मिल रही है, ऐसा ना हो। ऑप्टिमम हीट जो है वो प्रोडक्ट उसका प्रोडक्शन हो पर यूनिट या वॉल्यूम के बेसिस पे, ठीक है। ईजी टू ट्रांसपोर्ट, यानी कि उस रिसोर्स को ट्रांसपोर्ट करना आसान हो वो रिसोर्स। लीस्ट पॉल्यूटिंग, उससे पॉल्यूशन जो है वो कम हो, ऐसा हो रिसोर्स। इकोनॉमिकल, यानी कि इतना महंगा भी ना पड़ता हो, सस्ता हो, इकोनॉमिकल हो। तो ये फीचर जो है एक अच्छे एनर्जी के रिसोर्स सोर्स के अंदर होनी चाहिए, ठीक है। एक अच्छा सोर्स जो है एनर्जी का, उसको हम तभी बोलेंगे अच्छा सोर्स है जब उसके अंदर ये सारी क्वालिटीज होंगी, यानी कि वो सस्ता भी होगा, पोल्यूशन भी कम करता होगा, ट्रांसपोर्टेशन करना भी उसको आसान होगा और वो ऑप्टिमम हीट भी जनरेट करता होगा, ठीक है। अब ये देखो जो सोर्सेज है इनको रिन्यूएबल और नॉन रिन्यूएबल के बेसिस पे तो डिवाइड करते हैं। एक और डिवाइड डिवीजन का एक बेसिस होता है कन्वेंशनल और नॉन कन्वेंशनल। कन्वेंशनल रिसोर्सेज कौन से रिसोर्सेज होते हैं? ये वो रिसोर्सेज होते हैं जो एडजस्टेबल नेचर के होते हैं। एडजस्टेबल का क्या मतलब है? यानी कि इनको यूज करने के बाद ये ख़त्म हो सकते हैं, ठीक है। हमने बात की थी ना जैसे नॉन रिन्यूएबल और रिन्यूएबल में, रिन्यूएबल जो कभी ख़त्म नहीं हो सकते, तो आ, आ, ये जो कन्वेंशनल है ये एक तरह से नॉन रिन्यूएबल जैसी है इनकी कुछ नेचर, कि ये जल्दी से ख़त्म हो सकते हैं, एडजस्टेबल हो सकते हैं। नॉन कन्वेंशनल वो जो इन इनएडजस्टेबल हो, यानी कि इनका ओवर यूज करने से ये ख़त्म नहीं हो सकते। बात करें पोल्यूशन की तो कन्वेंशनल जो सोर्सेज रिसोर्सेज होते हैं वो पोल्यूशन क्रिएट करते हैं, जैसे कि स्मोक वगैरह है या जो वो ऐश है यानी कि जो राख है वो उनका यूज करने के बाद वो जनरेट करते हैं, धुआं जनरेट करते हैं, यानी कि पोल्यूशन का कारण होते हैं, ये पोल्यूशन करते हैं ये सोर्सेज। लेकिन जो नॉन कन्वेंशनल रिसोर्सेज हैं वो पोल्यूशन फ्री होते हैं, ये कोई पोल्यूशन नहीं करते। कन्वेंशनल जो रिसोर्सेज हैं वो काफ़ी ज़्यादा महंगे होते हैं, उनको मेंटेन करना, उनको ख़रीदना काफ़ी ज़्यादा एक्सपेंसिव होता है। लेकिन नॉन कन्वेंशनल जो रिसोर्सेज हैं वो इन कंपैरिजन टू दिस सस्ते होते हैं, कम एक्सपेंसिव होते हैं, ठीक है। एग्जाम्पल के लिए देखें तो कन्वेंशनल रिसोर्सेज कौन कौन से होते हैं, जैसे कोयला है, नेचुरल गैस है, पेट्रोलियम है, वाटर पावर है, ये कन्वेंशनल रिसोर्सेज के टाइप्स हैं, एग्जाम्पल्स हैं। नॉन कन्वेंशनल जैसे कि सोलर है जो सूर्य से मिलने वाली, बायोगैस है, विंड है, टाइडल एनर्जी है, जियोथर्मल है, ये नॉन कन्वेंशनल रिसोर्सेज है, ठीक है। ये भी वैसे ही है रिन्यूएबल नॉन रिन्यूएबल की जैसे ही ये कन्वेंशनल वाले नॉन रिन्यूएबल और ये नॉन कन्वेंशनल रिन्यूएबल, ठीक है, थोड़े थोड़े सिमिलर है, एग्जैक्ट वो चीज़ें नहीं है। ये यहाँ पर एक मैंने क्वेश्चन इंक्लूड किया है, इसका आंसर आप कमेंट बॉक्स में दोगे, ठीक है, कि कौन सा नेचुरल, मतलब वन ऑफ एक, एक ऐसा टाइप है नेचुरल रिसोर्स का जो वाटर है। एक minute, one type of natural resource is water, कि वाटर एक नेचुरल रिसोर्स है, ठीक है। We can use water to make electricity, हम पानी का यूज कर सकते हैं इलेक्ट्रिसिटी बनाने के लिए। तो अब ये जो पानी से इलेक्ट्रिसिटी बनाना है, इसको हम किस टर्म से डिफाइन करते हैं, ये ऑप्शन है आपका, इसका आंसर कमेंट बॉक्स में देना। कुछ टॉपिक्स और रहते हैं इंफ्रास्ट्रक्चर वाला, इसको भी हम कवर करते हैं। अब देखो इंफ्रास्ट्रक्चर क्या होता है। इंफ्रास्ट्रक्चर एक लाइफ लाइन की तरह होता है एक इकोनॉमी की, यानी कि लाइफ लाइन की तरह कैसे पूरी जो इकोनॉमी है उसका एक सबसे पहली जो रिक्वायरमेंट है वो इंफ्रास्ट्रक्चर है। अगर कोई इकोनॉमी ग्रो करना चाहती है, डेवलप होना चाहती है, तो सबसे पहली जो स्टेप है, हम बोल सकते हैं जो बेसिक जो चीज़ एक इकोनॉमी के अंदर होनी चाहिए वो है अच्छा इंफ्रास्ट्रक्चर। इंफ्रास्ट्रक्चर का क्या मतलब है, क्या होता है इंफ्रास्ट्रक्चर? इंफ्रास्ट्रक्चर का मतलब है कि उस इकोनॉमी के अंदर, उस कंट्री के अंदर अच्छी फैसिलिटीज़ हो, जो बेसिक फैसिलिटी होती है, basic facility in the sense कि अच्छी सड़कें हो, अच्छे पुल वगैरह, ब्रिज वगैरह हो, ट्रांसपोर्टेशन करना आसान हो, वहाँ के जो लोग हैं, ठीक है, वहाँ के जो पीपल हैं, वहाँ के जो लोग हैं, उनको अच्छी एक तरह से जो बेसिक एक ह्यूमन बीइंग के लिए जो बेसिक रिक्वायरमेंट होती है, बेसिक फैसिलिटी जो है वो उनको अवेलेबल हो। तो अगर किसी कंट्री के अंदर, किसी इकोनॉमी के अंदर ये सारी चीज़ें हैं तो यानी कि वहाँ पर अच्छा इंफ्रास्ट्रक्चर है, ठीक है। इंफ्रास्ट्रक्चर का मतलब यही होता है कि पूरी इकोनॉमी को काम वर्क करने के लिए जिन बेसिक चीज़ों की रिक्वायरमेंट होती है वो सारी चीज़ें होनी चाहिए, ठीक है। अब देखो ये जो इंफ्रास्ट्रक्चर है इसको हम दो पार्ट्स में डिवाइड करते हैं, मतलब दो तरह का होता है इंफ्रास्ट्रक्चर, एक होता है इकोनॉमिक इंफ्रास्ट्रक्चर, एक होता है सोशल इंफ्रास्ट्रक्चर। अब देखो ये सोशल जो इंफ्रास्ट्रक्चर है इसका मतलब है कि जो ह्यूमन बीइंग्स है उसकी जो एक तरह से कंडीशन है उसको इम्प्रूव करना, ह्यूमन वेलफेयर करना, यानी कि सोशल इंफ्रा जैसे कि हेल्थ जो है वो अच्छी प्रोवाइड करना, एजुकेशन जो है वो अच्छी देना, मतलब बेसिक एक ह्यूमन लाइफ को इम्प्रूव करने के लिए जिन चीज़ों की हमें ज़रूरत होती है उन चीज़ों को इम्प्रूव करना, वो प्रोवाइड करना, तो यानी कि वहाँ पर अच्छा सोशल इंफ्रास्ट्रक्चर है। इकोनॉमिक इंफ्रास्ट्रक्चर का मतलब होता है कि जो बिजनेस है उसको चलाने के लिए जिन बेसिक चीज़ों की रिक्वायरमेंट होती है, जैसे कि अच्छा ट्रांसपोर्टेशन, अच्छे एनर्जी के रिसोर्सेज, कम्युनिकेशन के अच्छे एक सिस्टम, ये सारी चीज़ें बिजनेस को चलाने के लिए ज़रूरत होती है। तो उस बिजनेस को चलाने के लिए जिस इंफ्रास्ट्रक्चर की ज़रूरत होती है उसको हम बोलते हैं इकोनॉमिक इंफ्रास्ट्रक्चर, ठीक है। सोशल इंफ्रास्ट्रक्चर एक ह्यूमन बीइंग, एक पर्सन जो है, एक ह्यूमन बीइंग जो है, इंसान जो है, उसकी बेसिक लाइफ के लिए जो ज़रूरत ज़रूरी होता है, और इकोनॉमिक एक बिजनेस के लिए जो ज़रूरी होता है इंफ्रास्ट्रक्चर, ठीक है।
अब देखो डिफरेंस से थोड़ा और अच्छे से क्लियर करते हैं सोशल और इकोनॉमिक इंफ्रास्ट्रक्चर की। जो सोशल इंफ्रास्ट्रक्चर हो, जो सोशल इंफ्रास्ट्रक्चर होता है वो किस चीज़ में हेल्प करता है? हेल्प करता है एक इकोनॉमिक सिस्टम को इनडायरेक्टली, इनडायरेक्टली। क्योंकि अब देखो सोशल इंफ्रास्ट्रक्चर का मतलब है ह्यूमन बींग्स को डेवलप करना, एक तरह से ह्यूमन बीइंग का वेलफेयर करना। अगर ह्यूमन बीइंग अच्छा होगा, हेल्थी होगा, उसको एक पास अच्छी स्किल होगी, तो वो अपने आप ही जो एक पूरा इकोनॉमी जो सिस्टम है उसको डेवलप करेगा, ठीक है, वो अपने आप ग्रो होगा। तो social infrastructure directly economic system को इम्प्रूव नहीं कर रहा, ह्यूमन बीइंग के थ्रू कर रहा है, इनडायरेक्टली कर रहा है। लेकिन जो इकोनॉमिक इंफ्रास्ट्रक्चर है वो डायरेक्टली एक इकोनॉमिक सिस्टम जो है उसको डेवलप करता है, उसको ग्रो करता है। क्योंकि इकोनॉमिक इंफ्रास्ट्रक्चर का मतलब है कि जो प्रोडक्शन डिस्ट्रीब्यूशन है वो उसको इम्प्रूव करना, उसके लिए अच्छी फैसिलिटी प्रोवाइड करना, ठीक है। तो इकोनॉमिक इंफ्रास्ट्रक्चर डायरेक्टली अफेक्ट करता है इकोनॉमिक सिस्टम को और social infrastructure indirectly. Directly indirectly का मतलब आपको पता होगा, डायरेक्टली मतलब सीधा सीधा डायरेक्टली इफेक्ट पड़े, इनडायरेक्टली मतलब डायरेक्ट ना हो कि किसी और चीज़ के थ्रू जाए कोई चीज़, ठीक है। तो सोशल इंफ्रास्ट्रक्चर इनडायरेक्टली और इकोनॉमिक डायरेक्टली इफेक्ट करता है इकोनॉमिक सिस्टम को। नेक्स्ट बात करें जो सोशल इंफ्रास्ट्रक्चर है इसका कि क्या पर्पज है। इसका पर्पज है कि जो ह्यूमन रिसोर्स है उसकी क्वालिटी जो है लाइफ की वो इम्प्रूव करना। और जो इकोनॉमिक इंफ्रास्ट्रक्चर है इसका मतलब है कि जो इकोनॉमिक रिसोर्सेज है, जो बिजनेसेस हैं, उनकी क्वालिटी को इम्प्रूव करना। सोशल इंफ्रास्ट्रक्चर की हमने बात कर ली, इसके अंदर आता है हेल्थ, एजुकेशन, अच्छा घर हो रहने को। और जो इकोनॉमिक इंफ्रास्ट्रक्चर है इसका मतलब है कि अच्छे एनर्जी के रिसोर्सेज हो, अच्छा ट्रांसपोर्टेशन हो, यातायात के अच्छे साधन हो, कम्युनिकेशन जो है उसका पूरा अच्छे से सिस्टम हो, ठीक है। तो अब इसके अंदर जो सोशल इंफ्रास्ट्रक्चर है इसका मतलब है कि ह्यूमन कैपिटल जो है उसको इंक्रीज करना, ह्यूमन कैपिटल को। और इकोनॉमिक इंफ्रास्ट्रक्चर का मतलब है कि जो फिजिकल कैपिटल है उसको बढ़ाना, उसको इंक्रीज करना, ठीक है। ये सेम बात है कि सोशल इंफ्रास्ट्रक्चर जो क्वालिटी है, क्वालिटी ऑफ लाइफ है लोगों की, उसको बढ़ाता है। और जो इकोनॉमिक इंफ्रास्ट्रक्चर है वो स्टैंडर्ड ऑफ लिविंग जो है, लोगों को जो एक रहने का जो स्टैंडर्ड है उसको बढ़ाता है, उसको एनहेंस करता है इकोनॉमिक इंफ्रास्ट्रक्चर, ठीक है। तो ये था एक सोशल और इकोनॉमिक इंफ्रास्ट्रक्चर के बीच में डिफरेंस। अब देखो जो इकोनॉमिक इंफ्रास्ट्रक्चर है उसके अंदर क्या-क्या चीज़ें आती हैं। सबसे तीन मेन चीज़ बेसिक होती हैं इकोनॉमिक इंफ्रास्ट्रक्चर में, एक तो ट्रांसपोर्टेशन, एक एनर्जी और एक कम्युनिकेशन। ट्रांसपोर्टेशन में कि ट्रांसपोर्टेशन के जो सोर्सेज हैं, मतलब ट्रांसपोर्टेशन के जो वेज हैं वो टाइप्स जो है वो कौन-कौन से हैं। रेलवेज है, अच्छा रेलवे का एक पूरा नेटवर्क हो तो हम बोल सकते हैं अच्छा ट्रांसपोर्टेशन का सिस्टम है। रोड जो है वो मैरीन ट्रांसपोर्ट यानी कि जो हम सी के थ्रू, समुंदर के थ्रू जो ट्रांसपोर्टेशन करते हैं वो अगर अच्छा हो। इनलैंड वाटरवे, इनलैंड वाटरवे यानी कि कंट्री के अंदर ही जो वाटर वे है यानी कि जो नदियाँ हैं उनके ऊपर का जो एक रास्ता है वो अच्छे से हो, वो वाला जो सिस्टम है। एयरपोर्ट्स जो हैं वो अच्छे हो, ये ट्रांसपोर्टेशन के सोर्सेज है। नेक्स्ट है एनर्जी। एनर्जी में हमने बात करी ली, एनर्जी सोर्सेज में कन्वेंशनल और रीन्यूएबल जैसे कि कोल वगैरह, hydro electricity, natural gas, oil, petroleum, nuclear energy. और रीन्यूएबल में जैसे कि विंड है, सोलर है, बायोमास है, बायोफ्यूल, ये एनर्जी का जो पूरा रिसोर्सेज है वो अच्छे हो तो हम बोल सकते हैं कि एनर्जी के पर्सपेक्टिव से इकोनॉमिक इंफ्रास्ट्रक्चर अच्छा है। कम्युनिकेशन में कि जो कम्युनिकेशन है एक जगह से दूसरी पर्सन को जो बात करना, ये वो जो एक, एक मैसेज जो है वो सेंड करना, उसका जो पूरा सिस्टम है, नेटवर्क जो है वो अच्छा हो, यानी कि पोस्टल जो सिस्टम है वो अच्छा हो, टेली टेली कम्युनिकेशन जो है नेटवर्क वो अच्छा हो, तो हम बोल सकते हैं कम्युनिकेशन के पर्सपेक्टिव से इकोनॉमिक इंफ्रास्ट्रक्चर जो है वो अच्छा है पर्टिकुलर कंट्री या एरिया का। सोशल इंफ्रास्ट्रक्चर में तीन चीज़ें आती हैं, हेल्थ, हेल्थ अच्छी हो यानी कि हेल्थ अच्छी का होना, अच्छे हॉस्पिटल हो, अच्छी हेल्थ फैसिलिटी अफोर्डेबल प्राइसेस पे, सही प्राइस जो है जिसको एक बियर कर सके एक नॉर्मल एक आम आदमी, उस रेट पे जो है हेल्थ फैसिलिटी अवेलेबल हो, ठीक है। एजुकेशन, एजुकेशन यानी कि एक अच्छे जो एजुकेशनल इंस्टीट्यूशंस हैं वो अवेलेबल हो, स्किल बेस्ड एजुकेशन हो, वोकेशनल एजुकेशन अवेलेबल हो, तो अच्छा एजुकेशन का इंफ्रास्ट्रक्चर है। वाटर सप्लाई और सैनिटेशन यानी कि जो बेसिक चीज़ होती है वाटर लाइफ के लिए, और जो वाटर सप्लाई और सैनिटेशन है उसकी अच्छी फैसिलिटी हो तो हम बोल सकते हैं सोशल इंफ्रास्ट्रक्चर जो है वो पर्टिकुलर एरिया का, कंट्री का अच्छा है। तो ये सोशल इंफ्रास्ट्रक्चर के पॉइंट्स हैं। अब हम बात करते हैं इंफ्रास्ट्रक्चर की इंपॉर्टेंस, कि क्या इंपॉर्टेंस, क्या रोल है एक इंफ्रास्ट्रक्चर का एक इकोनॉमी के पर्सपेक्टिव से, ठीक है। एक इकोनॉमी में क्या रोल होता है इंफ्रास्ट्रक्चर का। तो सबसे पहले है इकोनॉमिक ग्रोथ में। इकोनॉमिक ग्रोथ में इंफ्रास्ट्रक्चर जो है वो एक मेन रोल प्ले करता है। कैसे? अब देखो, पर्पज ही इंफ्रास्ट्रक्चर का ये होता है, अच्छी जो पूरा एक बिजनेसेस जो हैं वो अच्छे से डेवलप हो सके, उनके लिए जो बेसिक रिक्वायरमेंट है वो फुलफिल करके देना इंफ्रास्ट्रक्चर का मतलब होता है। तो अगर बिजनेसेस जो है वो अच्छे से ग्रो हो पाएंगे तो इकोनॉमिक ग्रोथ जो है वो तो अपने आप इंश्योर होएगी। नेक्स्ट है contribution to national income. National income कैसे में कैसे कंट्रीब्यूट करता है इंफ्रास्ट्रक्चर। अच्छे इंफ्रास्ट्रक्चर से क्या होता है कि जो लेबर और जो कैपिटल है उसका जो मूवमेंट है, ठीक है, उसकी जो मोबिलिटी है वो बढ़ती है एक कंट्री इकोनॉमी के अंदर। तो जैस जितनी ज़्यादा लेबर का और कैपिटल का मूवमेंट होगा एक पर्टिकुलर कंट्री के अंदर, इकोनॉमी के अंदर, उतना ज़्यादा नेशनल जो इनकम है वो ग्रो करेगी। या आपने देखा भी होगा, जितना ज़्यादा परचेज सेल, जितना ज़्यादा ट्रेड होगा, उतनी ज़्यादा जीडीपी जो है वो पर्टिकुलर कंट्री की ग्रो करती है, ठीक है। जितना ज़्यादा हम एक्सपेंडिचर करेंगे, ठीक है, जितनी ज़्यादा हम एक कंजप्शन करेंगे, जितना ज़्यादा मूवमेंट होगा एक पर्सन से इनकम का, कैपिटल का, उतना ज़्यादा जीडीपी ग्रो करती है। तो उसके हिसाब से अगर अच्छा इंफ्रास्ट्रक्चर होगा तो ज़्यादा मूवमेंट होगा, ज़्यादा मोबिलिटी होगी लेबर की और कैपिटल की, तो उससे जो नेशनल इनकम है उसके अंदर कंट्रीब्यूशन होगा। तो इस तरह से इंफ्रास्ट्रक्चर की इंपॉर्टेंस है। नेक्स्ट है एम्प्लॉयमेंट जनरेशन। अब देखो जितनी अच्छी ज़्यादा सड़कें वगैरह बनेंगी, जितने ज़्यादा नेटवर्क बनेगा रेल वगैरह का, जितना अच्छा मतलब पूरा जो सिस्टम है वो बनेगा, जितने ज़्यादा बिल्डिंग्स वगैरह बनेंगे, उतने ज़्यादा लोगों को एम्प्लॉयमेंट मिलेगा, इतने ज़्यादा जो है वो रोजगार जनरेट होंगे। नेक्स्ट जो इम्पोर्टेंस है वो है improve sectoral development. Sectoral development का क्या मतलब है? अब देखो जो इंफ्रास्ट्रक्चर है वो हेल्प करता है एक कंट्री की कि जैसे देखो कि जो इंफ्रास्ट्रक्चर है उसके बढ़ने से जीडीपी ग्रो करेगी, ठीक है, जीडीपी ग्रो करेगी यानी कि इकोनॉमिक कंडीशन जो है कंट्री की वो इंप्रूव होगी। ज़्यादा से ज़्यादा छोटे छोटे बिजनेस जो है, एमएसएमई जो है, उनको अच्छा स्ट्रक्चर मिलेगा, इंफ्रास्ट्रक्चर मिलेगा, तो वो ज़्यादा ग्रो करेंगी, डेवलप होंगी। तो इससे क्या होगा कि वहाँ जो लोग हैं, जो पीपल हैं, उनका लिविंग स्टैंडर्ड जो है वो इम्प्रूव होगा। और जैसे जैसे लोगों का रहने का तरीका, उनका लाइफ स्टैंडर्ड जो है वो इम्प्रूव होगा, तो ओवरऑल जो सेक्टरल डेवलपमेंट है, सेक्टर्स जो है उनके डेवलपमेंट्स होगी, ठीक है। नेक्स्ट है अर्बनाइजेशन। अर्बनाइजेशन का मतलब है शहरीकरण, ठीक है, यानी कि जो गांव है उनके लोगों का, गांव के लोगों का शहरों की तरफ मूव करना, ज़्यादा अर्बनाइजेशन बढ़ना, शहरीकरण बढ़ना। तो अर्बनाइजेशन जो है वो जनरेट, वो बढ़ता है जैसे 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 मतलब जैसे अर्बनाइजेशन बढ़ता है वैसे ही जो इंफ्रास्ट्रक्चर इन्वेस्टमेंट है उसकी डिमांड ज़्यादा जनरेट होती है, ठीक है। मतलब अर्बनाइजेशन की वजह से लोग वहाँ पर रहते हैं तो उनको वहाँ पर अच्छी फैसिलिटीज़ तो उनको वहाँ पर अच्छी फैसिलिटीज़ की रिक्वायरमेंट होगी, तो इससे इंफ्रास्ट्रक्चर जो है वो इंफ्रास्ट्रक्चर इन्वेस्टमेंट जो है वो वहाँ पर इन्वेस्ट करेंगे, मतलब शहरों में जाके क्या करेंगे, वो इन्वेस्टमेंट ही करेंगे। तो इससे क्या होगा, जो इकोनॉमी जो ग्रोथ है वो इम्प्रूव होगी। तो इसकी वजह से जो पूरी जो ट्रांजैक्शन कॉस्ट है वो कम होगी, प्रोडक्टिविटी जो है एक प्रोडक्टिविटी जो है सेक्टर की पर्टिकुलर एरिया की वो इम्प्रूव होगी, ठीक है। तो इस तरह से इंपॉर्टेंस है इकोनॉमी के अंदर इंफ्रास्ट्रक्चर की। नेक्स्ट है अट्रैक्ट एफडीआई। एफडीआई यानी कि फॉरेन इन्वेस्टमेंट, दूसरे देशों से इन्वेस्टमेंट पैसे जो है उसको अट्रैक्ट करने में एक मेन रोल है इंफ्रास्ट्रक्चर का। अब देखो जो दूसरे देशों के जो बिजनेस हाउस है वो क्यों इन्वेस्ट करेंगे हमारे यहाँ पर पैसा, उनको अच्छा सिस्टम मिलेगा काम करने के लिए, वो अपना उनको अच्छा फैसिलिटीज़ मिलेगी अगर बिजनेस चलाने के लिए। तो अगर हमारे पास अच्छा इंफ्रास्ट्रक्चर होगा तो उससे फॉरेन से जो इन्वेस्टमेंट है वो भी हम अट्रैक्ट कर पाएंगे। तो इंफ्रा इसमें एक मेन रोल हो गया इंफ्रास्ट्रक्चर का। नेक्स्ट है कैपिटल फॉर्मेशन। कैपिटल फॉर्मेशन का मतलब है कि कैपिटल पैसा जो है वो इकट्ठा हो, वो फॉर्म हो। अब पैसा कैसे फॉर्म होगा, जब कोई इन्वेस्ट करेगा, अपनी सेविंग जो है वो इन्वेस्ट करेगा पर्टिकुलर एरिया के अंदर, तो वह तभी बनेगी कैपिटल। तो, तो वो कैपिटल फॉर्मेशन अगर अच्छा इंफ्रास्ट्रक्चर होगा, अच्छे बिजनेस बिजनेस को डेवलप करने में आसानी होगी, पूरी फैसिलिटीज़ अवेलेबल होंगी, तो उससे क्या होगा, ज़्यादा जॉब जो है वो जनरेट होंगी, ज़्यादा जॉब जनरेट होगी तो लोगों के पास पैसा आएगा और उस पैसे का क्या करेंगे, क्या वो उसका कंजप्शन करेंगे, उसको इन्वेस्ट करेंगे, तो इससे कैपिटल फॉर्मेशन जो है वो भी होता है। नेक्स्ट है रूरल डेवलपमेंट। अब देखो इंफ्रास्ट्रक्चर में हमने दो पढ़ा, इकोनॉमिकल और सोशल। सोशल में हम क्या करते हैं, अच्छी हेल्थ फैसिलिटी प्रोवाइड करना, अच्छी जो एक तरह से वाटर हाउसिंग वगैरह की फैसिलिटी प्रोवाइड करना। अब गांव के लोगों में इन्हीं चीज़ों की कमी होती है और अगर अच्छे से जो एक सिस्टम मतलब गवर्नमेंट जो अच्छी सैनिटेशन की, इरिगेशन की, वाटर की फैसिलिटी प्रोवाइड करे गांव के लोगों को, तो उनका भी डेवलपमेंट होगा। तो इससे क्या होता है, रूरल डेवलपमेंट जो है वो भी इंश्योर होता है। तो ये कुछ इंपॉर्टेंस है इंफ्रास्ट्रक्चर की, क्या रोल होता है एक इकोनॉमी के अंदर इंफ्रास्ट्रक्चर का। नेक्स्ट है इंफ्रास्ट्रक्चर प्रोग्राम्स इन इंडिया, कि क्या प्रोग्राम जो है गवर्नमेंट ने स्टार्ट किए हुए हैं इंफ्रास्ट्रक्चर को इम्प्रूव करने के लिए, बढ़ाने के लिए इंडिया के अंदर। तो सबसे पहली हमारी जो स्कीम है वो है उदय स्कीम। उदय स्कीम का क्या पर्पज है, क्या रोल है, तो ये जो डिस्कॉम है, डिस्कॉम होते हैं डिस्ट्रीब्यूशन कंपनीज, DIS का मतलब है डिस्ट्रीब्यूशन बांटने वाली और COM का मतलब है कंपनीज। तो जो डिस्ट्रीब्यूशन कंपनी है, ये डिस्कॉम हम पर्टिकुलर जो इलेक्ट्रिसिटी डिस्ट्रीब्यूट करने वाली कंपनी जो है उनके पर्पज में हम डिस्कॉम वर्ड का यूज़ करते हैं। डिस्कॉम यानी कि जो बिजली जो है उसको हमारे तक पहुंचाने वाली। अब देखो बिजली को बनाने वाला अलग डिपार्टमेंट है और बिजली को हमारे तक कंज्यूमर्स तक पहुँचाने वाला अलग डिपार्टमेंट है, उसको हम डिस्कॉम बोलते हैं। तो ये जो डिस्कॉम है ये काफ़ी ज़्यादा लॉस में चल रहे हैं, तो इनके इंप्रूवमेंट के लिए ये गवर्नमेंट ने ये उदय स्कीम लॉन्च की। उदय का जो फुल फॉर्म है वो है उज्जवल डिस्कॉम अश्योरेंस योजना। इस स्कीम को गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने नवंबर 2015 के अंदर लॉन्च किया। अब इस स्कीम का क्या पर्पज है, इस स्कीम का पर्पज है कि जो जो डिस्कॉम है उनका फाइनेंशियल और ऑपरेशनल टर्न डाउन करना, यानी कि उनकी जो जो प्रॉब्लम है उस उनके ऊपर जो एक, एक तरह से उनके जो लॉस वाली जो प्रॉब्लम है उसको दूर करना, उसका जो एक तरह से इन, इन उन्होंने काफ़ी ज़्यादा लॉस हो रहा है तो इन्होंने काफ़ी ज़्यादा लोन ले रखे हैं, तो वो जो लोन बर्डन है उसको रिड्यूस करना, उसको कम करना इस स्कीम का पर्पज है। ठीक है, इसके अंदर गवर्नमेंट ने पैसे इनके अंदर इंड्यूस किए हैं। नेक्स्ट जो स्कीम है ये आपको बस या ये याद रखना है, उदय स्कीम किससे रिलेटेड है, डिस्कॉम जो है डिस्ट्रीब्यूशन कंपनी जो है उनको ऊपर जो इंटरेस्ट का जो लोन का जो बर्डन है उसको कम करने के लिए 2015 में, नवंबर 2015 में गवर्नमेंट ने इसको लॉन्च किया था। नेक्स्ट जो स्कीम है वो है दीनदयाल उपाध्याय ग्राम ज्योति योजना, इसकी शॉर्ट फॉर्म है DDUGY, Deendayal Upadhyay Gram Jyoti Yojana. इस स्कीम को क्यों लॉन्च किया गया, इस स्कीम को लॉन्च किया गया जो गांव है वहां पर इलेक्ट्रिफिकेशन करने के लिए, वहां पर अच्छी इलेक्ट्रिसिटी जो फैसिलिटी है उसको प्रमोट करने के लिए ये पर्टिकुलर जो स्कीम है वो लॉन्च की गई। नेक्स्ट है नेशनल एलईडी प्रोग्राम। अब ये जो नेशनल एलईडी प्रोग्राम है इसको जनवरी 2015 के अंदर लॉन्च किया गया था 100 सिटीज़ के अंदर। इसमें गवर्नमेंट ऑफ इंडिया जो है, सेंट्रल गवर्नमेंट जो है उसने इशू किया, लॉन्च किया था, सॉरी इसको इशू नहीं बोलते, इनको लॉन्च किया था इस स्कीम को। इस स्कीम को किस लिए लॉन्च किया गया? जो ताकि जो एक इन ये पर्टिकुलर जो सिटीज़ हैं इनके अंदर जो लाइट की नई टेक्नोलॉजी जो है अफोर्डेबल रेट पर, सही रेट पर उसका जो यूज है उसको प्रमोट किया जाए, यानी कि उसको बढ़ावा देना। जो लाइटिंग, जो अच्छी लाइटिंग की टेक्नोलॉजी है जो एक अफोर्डेबल रेट पे, यानी कि सब अफोर्ड कर सकते हैं, एक ठीक ठाक जो रेट है उसके ऊपर अवेलेबल हो, उसका, उसका यूज जो है वो प्रमोट करना। एलईडी जो बल्ब है उनका यूज, मतलब अब देखो हम पहले जो है वो येलो वाले जो बल्ब है वो यूज करते थे, उनके क्या है ज़्यादा जो लाइट है वो कंज्यूम होती है, लेकिन अब एलईडी बल्ब जो है वो आते हैं वो कम लाइट जो है वो यूज़ करते हैं, ठीक है, कम पावर के होते हैं वो, लेकिन जो हम बात करें रोशनी की तो वो इक्वल ही होती है लगभग। तो ये जो नई जो एफिशिएंट लाइटिंग की टेक्नोलॉजी जो है इसको प्रमोट करना इस पर्टिकुलर प्रोग्राम का पर्पज था, ऑब्जेक्टिव था। नेक्स्ट जो स्कीम है वो है स्मार्ट सिटी मिशन। ये आपने सुना भी होगा, स्मार्ट सिटी मिशन लॉन्च किया था गवर्नमेंट ने। इसको कब लॉन्च किया था? 25 जून 2016 को। इस, इस स्कीम का, इस मिशन का क्या पर्पज था कि गवर्नमेंट ऑफ इंडिया जो है वो हंड्रेड सिटी उसने उन्होंने सेलेक्ट की थी, सौ शहर सेलेक्ट किए थे। उनका पूरा जो एक, एक हम बोल सकते हैं उनका पूरा जो सिटीज़ का एक तरह से रूप जो है वो बदलना, मतलब उनकी वहाँ के लोगों की कंडीशन, वहाँ का इंफ्रास्ट्रक्चर जो है वो बिल्कुल बेस्ट क्लास बनाना, ये इस पर्टिकुलर सिटी मिशन का ऑब्जेक्टिव था। यानी कि पूरा मॉडर्नाइज करना, जैसे हम फॉरेन्स में देखते हैं फुल्ली जो डेवलप्ड कंट्रीज हैं उनके जो शहर होते हैं वहाँ पर सब कुछ क्लीन, साफ सफाई, अच्छे से पूरा ग्रीनरी वगैरह, अच्छे से पूरा सिस्टम जो है वो बनाया हुआ होता। तो ऐसे ही हमारे यहाँ पर भी सौ सिटीज़ को सेलेक्ट किया गया था कि उनको हम स्मार्ट सिटी बनाएंगे। नेक्स्ट जो स्कीम है वो है प्रधानमंत्री आवास योजना या फिर अर्बन जो हाउसिंग फॉर ऑल मिशन 2022। 2022 में इस आ, मतलब इस मिशन को लॉन्च किया गया था। इसका क्या पर्पज था कि 2022 तक, मतलब 2022 में लॉन्च नहीं किया गया था, इस मिशन का मतलब था कि 2022 तक सभी जो लोग हैं, शहरों के जो लोग हैं, अर्बन पीपल जो हैं, उनको हाउस की फैसिलिटी प्रोवाइड करना, यानी कि शहरों में जो रहने वाले लोग हैं जिनके पास घर नहीं है उनको घर प्रोवाइड करना इस स्कीम का पर्पज था। यानी कि इसका एक क्या एम हम बोलें तो स्लम जो रिहेबिलिटेशन है उसको करना, यानी कि जो झुग्गी झोपड़ियाँ हैं शहरों के अंदर उनको रिहेबिलिटेट करना, उनको अलग मतलब वहाँ के उनके लोग जो हैं उनको अफोर्डेबल रेट पे घर प्रोवाइड करना। Subsidy for beneficiary led individual house construction, यानी कि जो इंडिविजुअल है वो अगर अपना घर बनाना चाहते हैं तो उसके लिए उनको सब्सिडी वगैरह जो है ये देना, ठीक है। अफोर्डेबल हाउसिंग को प्रमोट करना, यानी कि एक ऐसा आ, मतलब जो लोग हैं जिनके पास घर नहीं है उनको अफोर्डेबल रेट पे, ऐसे प्राइस पे जिसको वो अफोर्ड कर सके, बियर कर सके, इतना सस्ते रेट पे उनको घर प्रोवाइड करना, ये इस पर्टिकुलर मिशन जो है उसका पर्पज या ऑब्जेक्टिव था।
नेक्स्ट जो हमारा टॉपिक है वो है इश्यूज, कि इंडियन इंफ्रास्ट्रक्चर जो है उसको डेवलप करने में क्या प्रॉब्लम, क्या इश्यूज, चैलेंजेस जो है वो आते हैं। सबसे पहले है लैंड एक्विजिशन। लैंड एक्विजिशन का क्या मतलब है? अब देखो, कोई भी सड़कें वगैरह है वो बनानी है, कोई रेल का नेटवर्क बनाना है, तो उसके लिए ज़मीन, लैंड की ज़रूरत पड़ेगी। और वो लैंड जो है वो कई बार क्या होता है कि किसान वगैरह जो है, मतलब जिस जो एरिया के उस मालिक हैं, जिनकी वो ज़मीन है, उनसे वो सरकार को खरीदनी पड़ती है वो ज़मीन, तभी तो बनाएगी वहाँ पर, ठीक है, सड़कें वगैरह। तो ये जो लैंड एक्विजिशन है उन फार्मर से और जो लोकल कम्युनिटी है जिनकी वो ज़मीन है उनसे उस लैंड को एक्वायर करने में, उसको सरकार को खरीदने में काफ़ी ज़्यादा प्रॉब्लम आती है, क्योंकि कई बार वो क्या करते हैं, मना करते हैं कि हम हमारी ज़मीन नहीं बेचेंगे। तो ये एक मेन प्रॉब्लम है इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलपमेंट में, मेन इशू है, ठीक है। इसकी वजह से क्या होता है, कई टाइम तक प्रोजेक्ट जो है वो रुक जाते हैं। नेक्स्ट है फंडिंग कॉन्स्टेंट। अब देखो, कोई भी इंफ्रास्ट्रक्चर को डेवलप करने के लिए पैसों की तो ज़रूरत पड़ेगी, ठीक है। वो पैसे कहाँ से आएंगे? वो पैसे आएंगे इन्वेस्टर्स से। इन्वेस्टर कौन? जो अपने पैसे कहीं इन्वेस्ट करता है ताकि उसको वहाँ पर फिर प्रॉफिट मिल सके। अब इंफ्रास्ट्रक्चर जो प्रोजेक्ट है वो काफ़ी ज़्यादा लंबे टाइम तक चलते हैं, मतलब इन इंफ्रास्ट्रक्चर प्रोडक्ट, कोई सड़क है उसको बनाने का जो टाइम है वही चार पाँच साल लग जाता है, और फिर उसके बाद धीरे धीरे से उससे थोड़ा प्रॉफिट वगैरह जो है वो जनरेट होना स्टार्ट होता है। तो इस ये काफ़ी ज़्यादा रिस्की इन्वेस्टमेंट होती है। तो यहाँ पर जो पैसे इन्वेस्ट करने वाले इन्वेस्टर्स जो हैं वो मुश्किल से मिलते हैं, ठीक है, यानी कि उनको क्योंकि वहाँ पर अश्योरिटी नहीं होती उनको रिटर्न मिलेगा, अर्निंग्स वहाँ से प्रॉफिट वगैरह होंगे या नहीं, तो ये भी प्रॉब्लम आती है, इन्वेस्टमेंट की प्रॉब्लम आती है। नेक्स्ट है पुअर प्लानिंग एंड एक्विजिशन। अब देखो, ये जो पूरा इंफ्रास्ट्रक्चर का के लिए जो अलग अलग प्रोजेक्ट्स होते हैं उनको अच्छे से उनका जो पूरा प्लानिंग वगैरह है वो सिस्टम जो है वो अच्छे तरीके से नहीं किया जा सकता। उस प्लानिंग वगैरह में कई बार कमी होती है। आपने देखा भी होगा कई कई जो प्रोजेक्ट्स हैं वो कई सालों तक पड़े रहते हैं बीच में ही, उनको कोई संभालता ही नहीं है, वहाँ पर वैसे ही जो सामान है वो ख़राब होता रहता है। तो इस तरह से वो जो पुअर प्लानिंग है ये भी एक मेन प्रॉब्लम है, एक चैलेंज है इंडियन इंफ्रास्ट्रक्चर के अंदर। नेक्स्ट है डिले इन क्लियरेंसेज। अब देखो, कोई भी इंफ्रास्ट्रक्चर बड़ा प्रोजेक्ट बनाने के लिए आपको कई डिपार्टमेंट से क्लियरेंस लेनी पड़ती है, यानी कि उनकी परमिशन लेनी पड़ती है। जैसे कि हम एक अ, अ, कोई सड़क बना रहे हैं तो सड़क बनाने के लिए रास्ते में उस पूरा जो वे होगा, वो जो जहाँ जहाँ सड़क बनेगी वहाँ पर कई सारे पेड़ होंगे, ठीक है। तो वहाँ पर वो जो पेड़ वगैरह है इन्वायरमेंट उसको हार्म कर रहे हैं, तो इन्वायरमेंट जो डिपार्टमेंट है उससे परमिशन लेनी पड़ेगी, ठीक है। इन्वायरमेंट वाला जो डिपार्टमेंट होता है उनसे परमिशन लेनी पड़ेगी कि भाई यहाँ पर इतना नुकसान कर रहे हैं हम इन्वायरमेंट का, या कोई भी काम है और किसी भी डिपार्टमेंट के बीच में अगर आ रहा है कोई भी सिस्टम तो उन डिपार्टमेंट से परमिशन लेनी पड़ती है, ठीक है, उनका क्लियरेंस लेना पड़ता है। तो ये जो एक तरह से हम बोल सकते हैं जो गवर्नमेंट डिपार्टमेंट है, इनसे क्लियरेंस लेना इतना आसान नहीं होता। काफ़ी ज़्यादा डिले लेट कर देते हैं ये क्लियरेंस देने में। कई हफ्तों तक कागज़, कई महीनों तक कागज़ जो है वो उनके पड़े रहते हैं, वो उन पर एक तरह से अपनी क्लियरेंस ही नहीं देते, अपना जवाब, अपनी परमिशन ही नहीं देते, इतना डिले करते रहते हैं। तो इससे पूरा लेट हो जाता है सिस्टम, ठीक है। तो ये भी एक मेन चैलेंज या प्रॉब्लम है इंडियन इंफ्रास्ट्रक्चर के डेवलपमेंट में। ये कुछ इश्यूज़ हैं जिन जो एक प्रॉब्लम क्रिएट करते हैं अच्छा इंफ्रास्ट्रक्चर इंडिया के अंदर डेवलप होने में, ठीक है। तो ये थी हमारी आज की क्लास। आई होप कि आपको चीज़ें समझ आई होंगी। कुछ डाउट है तो आप कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हो। मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो के अंदर। Thanks for watching.